यूपी विधान परिषद के पाँच खंड स्नातक और छः खंड शिक्षक निर्वाचन क्षेत्रों के लिए कुल 11 सीटों पर 1 दिसंबर को चुनाव होना है। चुनाव में मतदान करने के लिए कर्मचारियों को अगर सार्वजनिक अवकाश घोषित होता है तो कोई समस्या नहीं है, परंतु अगर सार्वजनिक अवकाश घोषित नहीं हुआ तो प्राप्त जानकारी के अनुसार कर्मचारियों को special leave लेना पड़ेगा। ये special leave सभी कर्मचारी मानव संपदा पोर्टल के माध्यम से ले सकते हैं। वैसे एक खबर के अनुसार आप देख सकते हैं, ये कहीं के पेपर की कटिंग है, इसमें ये घोषित किया गया है कि एक दिसंबर को सार्वजनिक अवकाश रहेगा, लेकिन जब तक आदेश नहीं आता है हम इस पेपर की कटिंग पर विश्वास नहीं कर सकते हैं। तो आइए समझते हैं कि आप ये special leave कैसे लेंगे। इस special leave को लेने के लिए आपको अपनी लॉगिन आईडी से मानव संपदा पोर्टल पर लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे आप लॉगिन करेंगे आप अपने डैशबोर्ड पे पहुंच जाएंगे। इसमें फिर आपको लीव मॉड्यूल में जाना है। उसके बाद आपको माई लीव का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अप्लाई लीव में जाना है। जैसे आपने अप्लाई लीव पे क्लिक किया, एम्प्लॉय लीव फॉर्म खुल के आ जाएगा। इसमें आपको दूसरे नंबर पे जहाँ पे लीव टाइप लिखा है उसके सामने सेलेक्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। इसमें देखिए यहाँ पर देखिए special leave लिखा हुआ है। आपको देखिए यहाँ पर कोई और लीव का टाइप सेलेक्ट नहीं करना है, आपको यहाँ पर special leave को सेलेक्ट करना है। तो देखिए इसके सामने लिखा हुआ है कि अवेलेबल लीव बैलेंस सेवन, यानी कि आपको सात special leave मिलती हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट के बॉक्स में डेट को सेलेक्ट करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एक कैलेंडर खुल के आएगा। इसमें आपको ऊपर वाले एरो पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर दिसंबर 2020 लिखा हुआ आ गया, यानी कि दिसंबर महीने का कैलेंडर खुल के आ गया। उसमें आपको एक तारीख को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि टू डेट में यहाँ पर भी वही डेट आ गई है, उसके नीचे नंबर ऑफ डेज वन लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए छः नंबर कॉलम पे ground on which leave is applied for, तो आप यहाँ पर MLC election 2020 लिख लेंगे। उसके बाद सेवन नंबर में address during leave if station leave required, कि अगर आप इस छुट्टी के लिए अपने स्टेशन यानी कि जिस जगह पे आप हैं उस जगह को छोड़ना चाहते हैं तो आपको उस जगह का नाम यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। ये मैंडेटरी नहीं है तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अपलोड अटैचमेंट है। तो देखिए कैजुअल लीव की तरह ये ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पर कोई एप्लीकेशन को अटैच करें। अगर आप चाहें तो एक एप्लीकेशन लिख सकते हैं, उसे दो एम बी में रिसाइज कर लीजिए। उसके बाद चूज़ फाइल के ऑप्शन पे क्लिक कर कर आप गैलरी से उस फोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं और लास्ट में आपको सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपकी ये जो special leave है वो अप्रूव के लिए फॉरवर्ड हो जाएगी। अन्य छुट्टियों की तरह इस छुट्टी का भी एक रेफरेंस नंबर जनरेट होगा जिसकी सूचना आपको अपने विद्यालय पे देनी होगी। तो इस तरह से आप इस इलेक्शन के लिए special leave ले सकते हैं। लेकिन अगर सार्वजनिक अवकाश घोषित हुआ तो आपको इस लीव को लेने की आवश्यकता नहीं है। आप बिना इस लीव के ही इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी दी गई वो आपको सही लगी होगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग से संबंधित अन्य सूचनाएं आपको समय से मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।